हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको ये टेंशन है कि आपके बच्चेदानी के अंदर कहीं कैंसर तो नहीं बन रहा है? तो ऐसे कौन से सिम्टम्स होते हैं जिनसे ये पता चले कि आपकी यूट्रस के अंदर कैंसर है या नहीं है, या ऐसे कौन से कारण हैं जिनसे कि uterine cancer हो सकता है? तो मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपसे uterine cancer के बारे में बात करने जा रही हूँ कि आखिर uterine cancer होता क्या है, क्यों हो जाता है, इसके क्या लक्षण हैं और इसका क्या इलाज पॉसिबल है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि uterine cancer होता क्या है। जब भी आपने ये टर्म सुना होगा कि बच्चेदानी में कैंसर हो गया है, तो बच्चेदानी का अगर हम बात करते हैं तो दो हिस्से होते हैं कि बच्चेदानी का एक बॉडी होता है, बच्चेदानी का एक मुंह होता है जिसको कि सर्विक्स बोलते हैं। अगर बच्चेदानी के मुंह का कैंसर है तो हम उसे सर्वाइकल कैंसर बोलते हैं, और जब बच्चेदानी की बॉडी का कैंसर होता है तो हम उसे uterine cancer बोलते हैं। तो जनरली जब हम uterine cancer टर्म की बात करते हैं तो हम upper part of the uterus के कैंसर की बात कर रहे होते हैं। उसके अंदर एंडोमेट्रियल कैंसर हो सकता है या uterine cancer, यानी कि उसकी दीवार के अंदर जो यूट्राइन सार्कोमा जो बनता है वो भी हो सकता है। लेकिन जो कॉमन टर्म है जिसको बोलते हैं uterine cancer, तो वो जो अंदर की जो लेयर है, जो एंडोमेट्रियम है, उसमें जब प्रॉब्लम क्रिएट होती है, उसके अंदर जब कैंसर बनता है तो उसको एंडोमेट्रियल कैंसर बोलते हैं, और वो ही बच्चेदानी के कैंसर के रूप में कॉमनली जाना जाता है। अब आपके दिमाग में सवाल आता है कि आखिर ये होता ही क्यों है? तो ये जनरली डीएनए चेंजेस के कारण या जेनेटिक कारणों के कारण किसी किसी मरीज को एंडोमेट्रियल कैंसर बन जाता है। यानी कि जो एंडोमेट्रियम की जो नॉर्मल सेल्स हैं उनके डीएनए में कुछ म्यूटेशन या कोई चेंजेस आने के कारण वो सेल्स एबनॉर्मल रेट पर ग्रो करने लग जाती है। यानी कि जो नॉर्मल सेल्स की जो ग्रोथ रेट है उसे डबल ट्रिपल रेट पर ये ग्रो करती हैं और बहुत जल्दी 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 डबल होकर पूरे बच्चेदानी को सेल्स से एंडोमेट्रियल की लेयर से भर देती है, जो कि जो कैंसर सेल होने के कारण खून की नलियों से बच्चेदानी के बाहर के हिस्सों में भी फैलने लग जाता है। तो यानी कि धीरे धीरे बच्चेदानी की दीवार तक और फिर आसपास के हिस्सों में, यानी कि आंतों में, पेशाब की थैली में और खून के थ्रू फिर आसपास के एरियाज़ में और पूरी बॉडी में भी फैल जाता है। इस तरीके से जो एंडोमेट्रियम की जो सेल्स होती है जो बाहर की तरफ फैलने लगती है, उसी के आधार पर हम इसकी स्टेजिंग करते हैं, जिसको stage one, stage two, stage three, stage four cancer बोला जाता है। कि यानी अगर बच्चेदानी के अंदर की लेयर तक सीमित है तो स्टेज वन है, बच्चेदानी के बाहर तक आ गया स्टेज टू है, आसपास के एरिया में पहुंच गया स्टेज थ्री, और जब वो पूरी बॉडी में कहीं पे लीवर में, लंग्स में या और कहीं फैल गया तो उसे स्टेज फोर कैंसर कहा जाता है। अब आपके दिमाग में एक सवाल ये भी आ रहा होगा कि आखिर आपको पता कैसे लगेगा कि आपको बच्चेदानी में कहीं कैंसर तो नहीं है। तो ज़्यादा इसके मोटे सिम्टम्स अलग से नहीं होते हैं। यदि आपको पीरियड्स के बीच में ब्लीडिंग हो रही है या आपका महीना बंद हो गया है और महीने बंद होने के बाद यानी कि मीनोपॉज आ गया है और उसके बाद में कोई ब्लीडिंग शुरू हुई है, तो ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको बच्चेदानी के अंदर कैंसर हो। या फिर आपको बदबूदार गंदा पानी आ रहा है, बीच बीच में ब्लीडिंग आ रही है, बहुत दर्द हो रहा है, कुछ एबनॉर्मल क्रैम्प्स आ रहे हैं, कुछ अलग ही डिस्चार्ज आ रहा है, तो एक इंडिकेशन हो सकता है कि आपको बच्चेदानी में कैंसर बन रहा हो।
अब यदि ऐसा कोई सिम्टम आपको दिख रहा है तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, डॉक्टर से आपकी जांच करवानी चाहिए। डॉक्टर एक सोनोग्राफी करते हैं जो कि ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी होती है, उसमें 90 टू 99% तक हमें पता चल जाता है कि किस प्रकार के अंदर कोई बीमारी चल रही है, कोई गांठ है, पॉलिप है या फिर कोई कैंसर जैसी कोई बीमारी बन रही है। अगर अंदर के लेयर का थिकनेस काफ़ी ज़्यादा आता है, यानी कि एंडोमेट्रियल थिकनेस जिसको बोलते हैं, ईटी लिखा हुआ होता है हर सोनोग्राफी रिपोर्ट के अंदर, ईटी का रिपोर्ट यदि आपको लगता है कि उन्होंने थिकंड दिया है या बहुत अधिक मोटे तौर पे लिखा हुआ है कि अंदर का लेयर का थिकनेस बढ़ गया है या अंदर कोई मास ग्रो कर गया है, यानी कि कोई पॉलिप हो सकता है, तो डेफिनेटली आपको उसकी जांच करवानी चाहिए। यानी कि अगर हम उसकी बायोप्सी करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि एंडोमेट्रियल में कैंसर है या नहीं है। बायोप्सी बिना बेहोशी के भी की जा सकती है और दूरबीन डालकर जांच भी की जा सकती है। जब बच्चेदानी के अंदर दूरबीन डालकर यानी हिस्टेरोस्कोपिक गाइडेड बायोप्सी की जाती है तो वो ज़्यादा अच्छी होती है, जिससे कि ये पता चल जाता है कि अंदर कोई मांस बड़ा है, नॉर्मल है, एबनॉर्मल है या और कोई एबनॉर्मल एरिया तो नहीं दिख रहा है। अब ऐसे कौन से लोग हैं कि जिनको एंडोमेट्रियल कैंसर होने की संभावनाएं ज़्यादा होती है? तो सबसे पहले तो आता है कि जिनका कि महीना बहुत जल्दी शुरू हो गया है और बहुत लेट तक चल रहा है, यानी कि महीने काफ़ी लंबे समय तक चल रहे हैं। दूसरा, अगर आपको मीनोपॉज आने के बाद में ब्लीडिंग शुरू हुई है या फिर आपको Diabetes है, हाइपरटेंशन है या Obesity है, यानी कि मोटापा, ये तीनों बहुत हाई रिस्क होते हैं जिसमें कि एंडोमेट्रियल कैंसर होने की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। इसके अलावा यदि आपकी मदर को, सिस्टर को, मौसी को, किसी को कैंसर है तो डेफिनेटली आपको भी कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। इसके अलावा आंतों का एक कैंसर होता है जिसको कि लिंच सिंड्रोम बोलते हैं, उसके साथ भी हेरेडिटरी कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ जाती है, यानी कि तब आपको बच्चेदानी में और ब्रेस्ट में भी कैंसर होने की संभावना बढ़ जाती है। तो ऐसा अगर कोई भी सिम्टम है आपको या ऐसा कोई हाई रिस्क फैक्टर है तो डेफिनेटली आपको अपनी जांच करवानी चाहिए और पता लगवाना चाहिए कि कहीं ऐसी कोई बीमारी आपके शरीर में नहीं बन रही है। क्योंकि यदि शुरुआती अवस्था में यानी स्टेज वन और स्टेज टू पर हमें पता चल जाता है कि आपको कैंसर है तो उसका सिंपल दूरबीन के द्वारा ही ऑपरेशन हो जाता है, जिसमें रेडिकल हिस्टेरेक्टमी किया जाता है, यानी कि एक नॉर्मल ऑपरेशन जो बच्चेदानी का किया जाता है उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑपरेशन किया जाता है, जिसमें आजू बाजू का हिस्सा भी निकाला जाता है और जो खून की नलियाँ होती हैं उनके आजू बाजू जो लिम्फ नोड्स होती है उनको भी निकाला जाता है। तो यानी कि हिस्टेरेक्टमी तो की ही जाती है, साथ में लिम्फेडेनेक्टमी भी की जाती है। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर रेडिकल हिस्टेरेक्टमी की जाती है, जिससे कि इसका हंड्रेड परसेंट इलाज हो जाता है। और बायोप्सी के आधार पर यह तय किया जाता है कि इसको कीमोथेरेपी या रेडियोथेरेपी देने की ज़रूरत है या नहीं है। तो मैं समझती हूँ कि आपको ये समझ में आ गया कि हाई रिस्क फैक्टर्स कौन-कौन से होते हैं और कुछ भी एबनॉर्मल लगता है तो आप डॉक्टर से उसकी सलाह लेती है तो डेफिनेटली आप अपना कैंसर से बचाव कर सकती हैं। फिर भी अगर आपके कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपको फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।